दोस्तों इस मूवी में एक रॉ एजेंट के नाम से एक कैरेक्टर है। मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद वो सलमान खान का कैरेक्टर हो सकता है। भाई आज हम बात करने वाले हैं Pathaan मूवी के अपडेट के बारे में। दोस्तों Pathaan मूवी को सेंसर बोर्ड ने हरी झंडी दे दी है और ये भी कहा है कि आप इस मूवी को रिलीज कर सकते हो। मतलब यह है कि सेंसर बोर्ड ने मूवी के अंदर काफ़ी कटिंग करवाई है और डायलॉग्स को भी दोबारा से डब्ड करवाया है। अब दोस्तों Pathaan मूवी की जो स्टार कास्ट है इस लिस्ट में सेंसर बोर्ड ने तैयार की है, उस लिस्ट में नाम shahrukh khan का है, deepika padukone का है, जॉन अब्राहम का है, डिम्पल कपाड़िया का और आशुतोष राणा का है। आशुतोष राणा आपको वॉर मूवी में भी देखने को मिले होंगे और इस मूवी में भी वो एक अच्छा रोल प्ले कर रहे हैं। बतौर ये सलमान खान का नाम इस मूवी में नहीं है क्योंकि वो एक गेस्ट अपीयरेंस में है और सेंसर बोर्ड ने ये कहा है कि जो भी गेस्ट अपीयरेंस में होगा या कैमियो रोल में होगा हम उसका नाम स्टार लिस्ट में नहीं लिखेंगे। ये तो हुई पहली बात। अब दूसरी बात यह है कि मूवी में काफ़ी सारे सीन्स कट किए गए हैं और डायलॉग्स की भी दोबारा से डब्ड हुए हैं। तीसरी बात दोस्तों, इस मूवी में एक रॉ एजेंट के नाम से एक कैरेक्टर है। मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद वो सलमान खान का कैरेक्टर हो सकता है क्योंकि एक रॉ एजेंट, उसका कोई नाम रिवील नहीं करा है सेंसर बोर्ड ने, लेकिन एक रॉ एजेंट का कैरेक्टर दिखाया है और उस रॉ एजेंट के कैरेक्टर को सेंसर बोर्ड ने बोला इसको थोड़ा सा और मॉडिफाई करो। मतलब यह है कि ये तीन चीज़ें चेंजिंग के लिए हो गई। अब एक चौथी चीज़ जो सबसे बड़ी चीज़ है, जो इस आ, मतलब यह है कि फसाद की जड़ कह सकते हैं कि बेशरम सॉन्ग में सबसे ज़्यादा कंट्रोवर्सी हुई है और इस सॉन्ग में तीन चेंजिंग हुए हैं। अब तीन चेंजिंग कौन कौन से हैं वो तो मैं अभी ऐसा नहीं बता सकता, ये तो आप जब मूवी देखेंगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगा। लेकिन जो मेन जो पर्पस है ना वो भी चेंज हुआ है, मतलब चेंज नहीं कह सकते, वो रिप्लेस हुआ है। मतलब बोल वही चलेंगे लेकिन जो एकदम से वो सीन आ जाता है ना तो वहाँ पे एक दूसरा सीन आ जाएगा, उसकी जगह वो रिप्लेस हो गया। तो दोस्तों कहने का तात्पर्य ये है कि यार सेंसर बोर्ड ऐसा क्यों कर रहा है <laughs> क्यों कर रहा है यार, पूरी की पूरी ओरिजिनल मूवी हमें देखने देते तो हम देख के खुश तो हो जाते, लेकिन हमने कटिंग वाली से कटिंग से पहले हमने मूवी देखी नहीं है, लेकिन जिन्होंने देखी है वो थोड़ा सा यार वो फील करेंगे यार अगर ये वाला सीन पब्लिक देखती तो कितना खुश होती। तो भाई सेंसर बोर्ड एंड मौके पर ऊपर कैंची चला देते हैं यार, ऐसा मत करा करो यार, हम गरीबों थोड़ा सा ध्यान रखो। तो भाई मूवी के लिए मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ और मुझे उम्मीद है कि आप लोग भी बहुत एक्साइटेड होंगे। तो फटाफट मुझे कमेंट में बताएं जो जो इस मूवी के लिए एक्साइटेड है और कौन कौन ये movie first day first show देखना चाहता है। तो दोस्तों मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।